नमस्ते and welcome to On The Floor. मैं हूं Dinesh Vyas और हम शुरू करते हैं आज का क्यू एंड ए सेशन। जो सवाल मेरी स्क्रीन पे है अभी वो भेजा है श्री मौली इंटरप्राइजेस 2236। मेरा आप सभी लोगों से आ, निवेदन है कि प्लीज़ अपना नाम और लोकेशन क्लियर लिखें ताकि मैं आपको सही नाम से एड्रेस कर सकूं। सवाल ये है कि so which body is better, ये टाइल के बारे में है, which body is better red and white body of ceramic tile? Ceramic tile red body के बेटर हैं या वाइट बॉडी के? इसका एक लाइन में जवाब है कि बॉडी का कलर, टाइल की बॉडी का कलर उसकी क्वालिटी या स्ट्रेंथ डिसाइड करे ऐसा नहीं है। टाइल के बेसिकली देखिए दो पार्ट होते हैं, एक होता है बॉडी और एक होता है उसकी अपर सरफेस। ये डिफरेंट तरह के टाइल है मेरे पास। ये जीवीटी है, पॉलिश जीवीटी है, ये मैट जीवीटी है, ये फुल बॉडी पॉलिश है, ठीक है, ये डबल चार्ज टाइल है पॉलिश में। तो आप देखेंगे एक जो बॉडी है इसकी, हर टाइल में एक बॉडी होती है और उसकी अपर सरफेस, अपर सरफेस मतलब जिसमें डिजाइन है, बॉडी बेसिकली इसकी स्ट्रेंथ डिसाइड करती है। कई टाइल जनरली जो फुल बॉडी टाइल है, फुल बॉडी पोर्सलिन टाइल है, वो आपको ब्राउन में भी मिलेंगे, ग्रे में भी। जैसे फॉर एग्जांपल ये ग्रे में एक टाइल पड़ा हुआ है, ठीक है, इसकी body salt and pepper type की है। इसी तरह से ब्राउन में भी मिलेगा, कंप्लीट ब्राउन भी मिलेगा। वो बहुत high strength high quality tile है। एट द सेम टाइम आपको लो क्वालिटी के, लो क्वालिटी का मतलब लो स्ट्रेंथ के टाइल जो सिर्फ वॉल में लगाए जा सकते हैं, वो मिलेंगे और उनकी बॉडी का कलर वाइट होगा। टाइल के मामले में, सेरेमिक टाइल के मामले में बॉडी को हम बोलते हैं ट्राई एक्सियल बॉडी। तीन कंपोनेंट से बनती है ये बॉडी, क्ले, फेल्सपार और क्वार्ट्ज। अब इन तीनों का जो प्रोपोर्शन है वो depending upon the type of tile वो चेंज होता रहता है, ठीक है। तो जो पोर्सलिन टाइल है उसमें क्ले की मात्रा कम होती है, क्वार्ट्ज और फेल्सपार ज़्यादा होते हैं ताकि बॉडी में ज़्यादा मजबूती आए, वो डेंस हो, उसकी पोरोसिटी ना हो। Very dense and very low porosity के जो टाइल होते हैं वो बनाने के लिए हमें जो क्ले चाहिए पड़ती थी उसकी जो प्रॉपर्टी होती थी वो वाइट फायर्ड क्ले थी, यानी कि फायरिंग के बाद वो वाइट कलर की बॉडी बनाती थी। अभी भी ज़्यादातर जो विट्रीफाइड या पोर्सलिन टाइल है उसकी बॉडी आपको वाइटिश मिलेगी, लाइट कलर की बॉडी मिलेगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ब्राउन बॉडी के कलर के पोर्सलिन टाइल नहीं हो सकते या नहीं होते। इंडिया में जब हाई क्वालिटी के विट्रीफाइड और पोर्सलिन टाइल बनना शुरू हुए उस समय जो क्ले आती थी वो यूक्रेन की होती थी, क्योंकि यूक्रेन काफ़ी एक्सपोर्ट करता था और यूक्रेन की क्ले काफ़ी अच्छी, उसकी जो प्रॉपर्टीज़ होती थी, उससे जो बॉडी बनती थी हाई टेम्परेचर में फायर होके वो काफ़ी मजबूत होती थी और उसमें वो सभी कुछ होता था जो एक पोर्सलिन टाइल में होना चाहिए। चाइना क्ले का भी आपने नाम सुना होगा। तो जनरली जो बॉडीज़ यूज़ होती थी वो उनकी वाइट फायरिंग होती थी। लेकिन उसी दौरान गुजरात में ऐसे भी वॉल टाइल बनाने वाली कंपनीज थे जो जिनके पास राजस्थान की कुछ ऐसी क्वेरीज थी जिसकी प्रॉपर्टीज़, फायरिंग प्रॉपर्टी का जो कलर था वो वाइट था, लेकिन उसमें वो जो स्ट्रेंथ आनी चाहिए वो नहीं थी। तो बॉडी के कलर को देख के आप कंफ्यूज ना हो, कोई भी क्लासिफिकेशन बॉडी के कलर के बेसिस पे नहीं है। मेरी टीम ने उनको जवाब दिया था और उसके बाद उनका सवाल था कि It is told by the manufacturer that red body is better than white body, there is also price difference in between. अब देखिए, इस कम्युनिकेशन का तो कुछ नहीं किया जा सकता, बहुत क्रिएटिव हो जाते हैं लोग मार्केटिंग करने में कई बार, और ऐसी चीज़ों के बेसिस पे भी डिफ्रेंशिएट करते हैं जो कि टेक्निकली सही नहीं है। प्राइस डिफरेंट होने का कारण हो सकता है कि कॉस्ट डिफरेंट हो, और कॉस्ट डिफरेंट होने का कारण हो सकता है कि वो डिफरेंट टाइप के टाइल हो, उसमें कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ हों, कुछ ऐसे फीचर्स हों, या कुछ इस तरह से बनाया गया हो जिसके कारण उसकी कॉस्ट ज़्यादा है, ना कि सिर्फ कलर के कारण। जितने भी स्टैंडर्ड्स हैं, चाहे वो आईएसओ हो, चाहे वो यूरोपियन नॉर्म्स हो, चाहे इंडियन स्टैंडर्ड हो, उसमें टाइल के परफॉर्मेंस जो क्राइटेरिया है वो फिजिकल एट्रीब्यूट्स हैं और टेक्निकल एट्रीब्यूट्स हैं। उसके बेसिस पे टाइल की क्वालिटी या टाइल की कंसिस्टेंसी डिसाइड हो सकती है, बॉडी के कारण नहीं। बॉडी का कलर एक कोइंसिडेंस हो सकता है, पैरामीटर नहीं। एक और सवाल मुझे दिख रहा है, मनोज कुमार जी, लोकेशन तो नहीं इन्होंने लिखी है। Sir, can you please suggest which brand we can opt for commercial purpose lodge for double charge tile, which is good? अगर आपका भी कोई सवाल है फ्लोरिंग या टाइल से रिलेटेड तो आप मुझे भेजें। वैसे तो कमेंट का सेक्शन आपके पास है ही, और मैं आपको एक ईमेल आईडी दे देता हूँ, On The Floor dot in at Gmail dot com. फिर मुलाकात होगी एक और नए सवाल के साथ, तो please subscribe and share. Thank you very much.